हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका हमारे चैनल Mr Homoeopathic में। दोस्तों, जैसा कि पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि गुर्दे की पथरी हो जाए तो उसके लिए कौन सी दवा आपको यूज़ करना है और क्या आपको खाना है। दोस्तों, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में है, उसको एक बार आप ज़रूर देखें। आज हम आपको बताएंगे कि गुर्दे की पथरी हो जाने के बाद आपको क्या खाना है और क्या परहेज करना है। तो दोस्तों, पहले हम आपको बताएंगे कि कौन सी चीज़ आप खाएंगे तो आपको फ़ायदा होगा। पहला चीज़ है नींबू का जूस, दूसरा जूस चीज़ है अनानास का जूस, तीसरा है केला, चौथा है तरबूज, पांचवा है रेशेदार भुट्टे, पांच छठवां है गाजर, सातवां है करेला, आठवां है जौ, नौवां है कुल्थी की दाल और दसवां है नारियल का पानी। ये दस चीज़ें आप खाएंगे तो आपको पथरी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। इससे आपका दर्द भी नहीं होगा और पथरी निकलने में आसानी भी हो जाएगी। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपको क्या परहेज करना है, यानी कि क्या नहीं खाना है गुर्दे की पथरी होने पर। पहला चीज़ है टमाटर, दूसरा चीज़ है काला अंगूर, तीसरा चीज़ है गोभी, चौथा चीज़ है मछली, पांचवा चीज़ है अंडा, छठवां चीज़ है पत्ते वाली सब्जी यानी कि पालक वगैरह, सातवां चीज़ है मक्खन, आठवां चीज़ है शलजम, नौवां चीज़ है मीट और दसवां चीज़ है मूंगफली। ये दस चीज़ें आपको परहेज करनी है गुर्दे की पथरी में, जो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान करेगी। दोस्तों दोस्तों जब भी ये आपको हो जाए गुर्दे की पथरी तो उसमें इस चीज़ को खाएं और इसका परहेज करें। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करना बिल्कुल नहीं ना भूलें और जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।